नमस्कार। आज हम कक्षा आठ की पुस्तक रुचिरा का दूसरा अध्याय पढ़ने जा रहे हैं। बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता, ये हमारा शीर्षक है इस पाठ का। बिलस्य वाणी, बिल की वाणी यानी गुफा की वाणी। बिलस्य, बिल को गुफा कहते हैं। वाणी यानी वचन, न नहीं, कदापि कभी भी, मैं श्रुता मेरे द्वारा सुने गए हैं। कदापि का यहाँ पर संधि विच्छेद है, कदा प्लस है अपि। यहाँ पर इसमें दीर्घ संधि का प्रयोग हुआ है। ये पाठ है हमारा। प्रस्तुत पाठ संस्कृत के प्रसिद्ध कथा ग्रंथ पंचतंत्रम के जो विष्णु पंडित विष्णु शर्मा है के तृतीय तंत्र काकोलूकियम से संकलित है। पंचतंत्र के मूल लेखक विष्णु शर्मा हैं। इसके पांच खंड हैं, इन्हें तंत्र कहा गया है। इसमें गद्य पद्य रूप में कथाएं दी गई हैं, जिनके पत्र मुख्यतः पशु पक्षी हैं। मतलब इससे जो जो पंचतंत्र है इसमें मुख्य रूप से जो इसका जो इसमें जो वाचक जो मतलब जिनके बीच में वार्ता हुई है वो इसमें पशु पक्षी ही मुख्यतः इसमें को लिया गया है। पत्र इसके पशु पक्षी ही हैं। कस्मिचित वने खर नखर नाम सिंह प्रतिवर्ती समय। कस्मिचित, कस्मिचित का मतलब किसी, वने वन में, यहाँ पर वने में सप्तमी विभक्ति प्रयोग हुआ है। खर नखर है, खर नखर नाम नाम है, नाम का सिंह है शेर, प्रतिवस्ती समय रहता था। कोई वन था उसमें खर नखर नाम का एक शेर निवास करता था। स कदाचित इतस्ततः, वह कदाचित का मतलब कभी, इत इधर से, ततः उधर, परिभ्रमण घूमते हुए, क्षुधा अर्थ भूख से, न किंचित अपि आहारम प्राप्तवान है, न किंचित अपि कुछ भी आहारम भोजन प्राप्तवान प्राप्त किया उसने। एक शेर था खरनखर नाम का, वह कभी भी इधर से उधर, एक दिन मतलब इधर से उधर परिभ्रमण घूमता हुआ, क्षुधार्त भूख से पीड़ित होता हुआ, उसे कुछ भी आहार प्राप्त नहीं हुआ, उसे कुछ भी नहीं मिला, इधर उधर घूमता रहा। यहाँ पर इतस्ततः है, यहाँ पर ये संधि विच्छेद हुआ है, इत विसर्ग धन तत, इधर से उधर, और इसमें विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। ततः सूर्यास्त समय एका महती गुहा दृष्टिवा स अचिंत्यत नूनम एतस्याम गुहायाम रात्रो कोपि जीव आगच्छति। अब वो क्या सोचता है, तथा इसके बाद में सूर्यास्त के समय एकाम एक महती बहुत बड़ी गुहाम गुफा को दृष्टिवा, अब दृष्टिवा इसका संधि विच्छेद होगा दृश्य प्लस <clears throat> अब इसमें जो प्रत्यय का प्रयोग हुआ है दृश्य धातु के साथ में कत्वा प्रत्यय का प्रयोग प्रयोग हुआ है इसमें, जिसके अंदर लास्ट में त्वा शेष होता है उसमें प्रत्यय जो कत्वा प्रत्यय होता है यहाँ पर कत्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। गुहाम दृष्टवा गुफा को देख करके स अचिंतित वह सोच में पड़ जाता है, सोचता है। नूनम, नूनम का जो एक अवयव है इसका अर्थ होता है नूनम निश्चय ही, नूनम का अर्थ होता है निश्चित रूप से। इतस्याम गुहायाम इस गुफा में रात्रो रात्रि के समय कोई कोई भी कै विसर्ग प्लस अपि यहाँ पर है भी अगर अव ये जो एस का था निशान लगा लगा रखा है ये अवयव होता है, अवग्रह का निशान है, अवग्रह का निशान है तो यहाँ पर है अवग्रह के स्थान पर ए हो गया, कै विसर्ग प्लस है अपि हो गया, यहाँ पर भी विसर्ग संधि का प्रयोग है हुआ है। जीव आगच्छति रात्रो रात्रि के समय को भी कोई भी जीव आगच्छति आएगा, निश्चय रूप से यहाँ पर रात्रि में कोई जीव आएगा। सूर्य समय एक बहुत बड़ी गुफा को देखता है, देख करके वह सोचता है, विचार करता है, नूनम यानी निश्चित रूप से इस गुफा में रात्रि में कोई जीव आएगा। अतः अत्रैव निगूढ़ो भूत्वा तिष्ठामि इति, अतः इसलिए अत्रैव अत्र प्लस एव यहाँ पर वृद्धि संधि का प्रयोग हुआ है, अत्र प्लस एव यानी वृद्धि संधि प्रयुक्त हुई यहाँ पर, अत्रैव यहीं पर भी निगूढ़ो यानी छिप करके भूतवा होकर के, भूतवा में भू प्लस कत्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तिष्ठामि बैठ जाता हूँ इति, वो ये सोचता है कि यहाँ पर कोई आएगा तो इसलिए मैं छिप करके यहाँ पर बैठ जाता हूँ और आएगा उसको मैं खा लूंगा। एतस्मिन् अंतरे गुहाया स्वामी दधिपुंछ नामक श्रृंगाल समागच्छत। एतस्मिन् इसी उसी समय अंतरे मतलब जो वो सोच रहा था उसी समय गुहाया स्वामी गुफा का स्वामी दधिपुंछ नामक श्रृंगाल समागच्छत है वहां पर आ जाता है। अब समागच्छत का संधि सम प्लस है आगच्छत है, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ, उसी समय आया। कौन आया? दधिपुंछ, जो इस गुफा का स्वामी था दधिपुंछ नाम का जो श्रृंगाल था वो आया। स च यावत पश्यति तावत सिंह पद्धति गुहायां प्रविष्टा दृश्यते। वो क्या सोच रहा है? स वह च यावत वहां तक पश्यति जहां तक देखता है, तावत वहां तक सिंह पद्धति शेर की जो पैरों के निशान, सिंह पद पद्धति शेर के पैरों के जो निशान है, गुहाया प्रविष्टा गुफा में प्रवेशता प्रवेश करते दृश्यते दिखाई देते हैं, न च बहिरागता और बाहर आए हुए निशान उसको नहीं दिखाई देते। बहिरागता का संधि विच्छेद बहि विसर्ग प्लस है आगता, यहाँ पर भी किस संधि का प्रयोग हुआ है? जो विसर्ग संधि है वो प्रयुक्त हुई है यहाँ पर बहिरागता में।
बाहर आए हुए के निशान वहाँ पर उसको दिखाई नहीं देते हैं। श्रृंगाल है अचिंत्यत, जो श्रृंगाल है वह सोचने लग जाता है, सोचता है, विचार कर, अहो अरे विनिष्टो अस्मि, मैं तो विनाश हो जाऊँगा, मेरा तो विनाश हो जाएगा, मेरा तो विनाश हो जाएगा। यहाँ पर विनिष्टो अस्मि का संधि विच्छेद, विनिष्ट है विसर्ग प्लस अस्मि, तो इसका मूल अर्थ ये होता है मैं तो नष्ट हो गया हूँ, मैं तो नष्ट हो गया हूँ, अरे मेरा तो विनाश होने वाला है। नूनम निश्चित रूप से अस्मिन बिले सिंह अस्तीति तर्कयामि, नूनम निश्चित रूप अस्मिन बिले इस बिल में, इस गुफा में, सिंह शेर, अस्ति प्लस इति, अस्ति प्लस इति, यहाँ पर भी दीर्घ संधि का प्रयोग हुआ है। तर्कयामि सोचता हूँ, अस्ति इति है मतलब इसके अंदर तो निश्चित रूप से शेर है। मैं विचार करता हूँ यानी मैं सोचता हूँ मुझे क्या करना चाहिए, ये कौन सोचता है, ऐसा वह श्रृंगार सोचता है। ततः किम करवाणी, तब क्या करना चाहिए, वह सोच रहा है ततः किम करवाणी, मुझे क्या करना चाहिए, अपने आप से प्रश्न पूछता है। वह श्रृंगाल है, वह अपने आप से प्रश्न पूछता है। एव, एवं विचिन्त्य, ऐसा वो सोच करके, विचिन्त्य विचिंत और लेप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। लेप प्रत्यय की पहचान ये होती है जिस शब्दार्थ में पहले उपसर्ग हो और अंत में ये का प्रयोग हो तो उसमें लेप प्रत्यय का प्रयोग निश्चित रूप से होता है। एवं विचित्य, ऐसा सोच करके, ऐसा सोच करके वो दूरस्थ रवम कर तुर आरंभ है भो बिलय, दूर से ही रवम आवाज करना प्रारंभ कर देता है, दूर से ही उसको देख करके वो आवाज करना प्रारंभ कर देता है। भो विलय है हे बिल, हे गुफा, भो विलय हे बिल, हे गुफा, किम न समरसी, क्या मेरा स्मरण नहीं करोगी। यत मया त्वया सह समय कृतो अस्ति, यत यद अहम बाह्यात प्रत्यागमिष्यामि तदा त्वं माम आकारी शशि, आकारी शशि, भो बिल हे बिल, ये ऐसा वो कहता है। किम ने समरशेषी, क्या मेरा स्मरण नहीं करोगी। यत मया, यत मया, यहाँ पर संधि विच्छेद, यहाँ पर यत प्लस मया कि मेरे द्वारा, कि मेरे द्वारा, त्वया से तुम्हारे साथ में, यहाँ पर तृतीय व्यक्ति प्रयुक्त हुई है, त्वया से तुम्हारे द्वारा, समय कृतो मेरे साथ जो तूने जो किया था, वार्ता की थी, जो मेरे साथ तुमने ये बात की थी कि तुम मेरे आते ही बोलना शुरू कर दोगी, कृतो अस्ति तुमने जो किया था मेरे साथ, तो यत यद अहम बाह्यात, मैं बाहर से प्रत्यागमिष्यामि, मैं बाहर से जब आऊँगा, मैं बाहर से, बाह्यात बाहर से प्रत्यागमि लौटूँगा, तदा तब तुम माम आकर्षित, तुम तब तुम मुझे बुलाओगी, तुम मेरा आह्वान करोगी। यदि तुम माम न आवेशसी, यदि तुम मेरा आह्वान नहीं करोगी, तर्हि तो अहम द्वितीय बिलम यास्यामि इति, तो मैं दूसरे बिल में चला जाऊंगा। अगर तुम मेरा आह्वान नहीं करोगी तो मैं दूसरे बिल में चला जाऊंगा, ऐसा वह कहता है। ऐसा वो खरनखर को कह करके उस गुफा में वो शेर था ना, उसको ये सोच करके वह उस गुफा को कह करके दधिपूंछ वहां से जाने की कहता है। अथ एतत् श्रुत्वा सिंह अचिंत्यत, इस प्रकार से ऐसा सुन करके शेर, ऐसा सुन करके वह शेर क्या करता है, अचिंतित विचार करता है। नूनम निश्चित रूप से ऐसाम गुहाम, ये जो गुफा है स्वामी ने, स्वामी की सदा संहानम करोति, सदा अपने जो स्वामी है उसका आह्वान है जरूर ये करती है, ऐसा वह सोचता है। परंतु मद भयात न किंचित वदति, लेकिन मेरे भय से ये कुछ ही बोलने की साहस नहीं करती है, नहीं कर रही है। निश्चित रूप से गुफा बोलती है, मेरे भय से वह नहीं बोल रही है, कुछ भी बोलने का साहस है नहीं कर रही है। अथवा साध्वितम उच्यते, अथवा और भी क्या कहा गया है, देखो साधु वदम कहा गया है, सत्य ही कहा गया है, उच्यते कहा गया है। भय सं भय संत्र संत मनसा हस्तपादादिका क्रिया प्रवर्तन्ते न वाणी च वेपथु च अधिको भवेत। भय संत्रत मनसा, भय से व्याकुल हुए, मतलब भय से डरे हुए, डरे हुए मन वाले, भय संत्रत मनसा यानी भय से डरे हुए मन वाले, हस्तपादादि का हाथ और पैर से संबंधित जो भी उनके अंग हैं, हाथ पैर आदि जो उनकी जो क्रिया है वो काम करना, प्रवंत प्रवृत्ति काम करती हैं, मतलब उनकी जो क्रियाएं हैं वो काम करती है। नए वाणी च वेपथु चादिको भवेत, अब वेपथु चादिको का संधि विच्छेद वेपथु विसर्ग प्लस च प्लस अधिको, और अधिक कंपन, इसका अर्थ होता है और अधिक कंपन करने लग जाती हैं। न प्रवंते वाणी च वेपथु, उनसे आवाज भी नहीं निकलती है। शेर ऐसा सोचता है, भय संतृत मनसा, भय से व्याकुल हुई, भय से संतृत हुई, भय से डरी हुई। अब।
मेरे भय से डरी हुई मन वाले जिसकी हाथ पैर आदि जो क्रिया है वो काम करना बंद कर देती हैं, काम नहीं करती हैं, और कंपन उनकी जो वाणी है उसमें भी कंपन अधिक होने लगता है और मेरे भय से वो नहीं बोल पाती हैं। ऐसा वह सोच रहा है, ऐसा वह शेर सोच रहा है। तो ऐसा वो शेर सोच करके अब क्या करता है देखिए, तद अहम, तब वह क्या करता है, तद अहम अस्य आह्वानम करोमि, तब मैं इसका आह्वान करूँगा। तब वह कहता है कि मैं इसका आह्वान करूँ। एव स बिले प्रवेश्य में भोज्य भविष्यति, और निश्चय रूप से स वह बिले प्रवेश, बिल में प्रवेश करके मेरा भोजन बनेगा। प्रवेश से प्रविश और लिप प्रत्यय का प्रयोग किया है यहाँ पर हुआ है। मैंने पहले भी आपको बताया था कि उपसर्ग पहले लगता है तो अंत में यह होता है तो उसमें लिप प्रत्यय का प्रयोग होता है। ये निश्चय रूप से मेरा भोजन बनेगा। इत्थम विचारिए, ऐसा विचार करके सिंह सहसा श्रृंगाल से आह्वानम करोत है, ऐसा सोच करके आह्वानम प्लस है अकरोत, इसका संधि विच्छेद आह्वान किया, पुकारा। विचारिए में वी और चर और लिप प्रत्यय का इसमें भी प्रयोग है। पहले सबसे पहले उपसर्ग है और अंत में ये है तो इसमें भी लिप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। इत्थम विचारिए, ऐसा विचार करके, ऐसा सोच करके वह जो शेर है सहसा अचानक, और ये जो सहसा है ये अवयव है, अचानक से श्रृंगाल से आह्वानम करोता है, श्रृंगाल का आह्वान करता है, उसको बुलाता है। सिंह से उच्च गर्जन प्रतिध्वना सा गुहा उच्च श्रृंगाल से आह्वानित है। शेर की उच्च गर्जना से, उस गर्जना की प्रतिध्वनि, तेज गर्जन की प्रतिध्वनि से, उच्च जोर से जो गुफा है वह जोर से श्रृंगालम आह्वानित है, उस श्रृंगाल का जोर से आह्वान करती है। शेर की जो गर्जना होती है गुफा में, उसकी प्रतिध्वनि से वह गुफा और जोर से श्रृंगाल का आह्वान है करती है, उस जो दधिपुंछ है उसका आह्वान जोर से करती है। अन्येन अन्य भी पशु भयभीता अभवन, अनेन और जो और भी जो पशु थे इससे, अन्येन इससे, अन्य अपि अन्य भी, संधि विच्छेद यहाँ पर अन्य प्लस है, अन्य विसर्ग प्लस अपि हो गया, पशु भयभीता अभवन है, और भी दूसरे जो पशु हैं वो भी उसके से, से भयभीत हो गए। श्रृंगालोपि ततः दूर पलायमान है इयम पठता है, श्रृंगाल भी ततः उसके बाद में दूर है पलायमान है, दूर जाता हुआ इम, इमं पठता है, ये बोलता है। श्रृंगाल उनकी जो उनकी बात को सुन करके उस शेर की जो गर्जना से आगे जाता हुआ ये पढ़ता हुआ जाता है, कहता है वो अनागतम ये कुरुते स शोभते स शोचन्ते यो न करो अत्यगागत वने अत्र संस्तस्य समागता जरा बिलस्य वाणी न कदापि मे श्रुता। अनागते ये कुरुते स शोभते, अब इसका अन्वय है ये अनागत कृत्य स शोभते, ये जो अनागत जो आने वाले दुख को, कृत्य स शोभते, कुरुते यानी उसके बारे में सोचता है, शोभते आने वाले दुख को जो जानता है, उसके बारे में वो पहले से ही उसकी ठा रखता है, उसको जानने की कोशिश करता है, उसको जानता है, वह शोभित होता है, मतलब उस दुख को वो भगा देता है। यो अनागत न करोति स सोचते, और जो आने वाले दुख के बारे में नहीं सोचता है, मतलब आने वाला दुख है उसके बारे में विचार नहीं करता है, वह दुखी होता है निश्चित। है सोचते यूं न करो अनागत से, वो आने वाले दुख के बारे में जो नहीं सोचता है वह व्यक्ति निश्चित रूप से दुखी होता है। अत्र वने संस्तस्य समागता जरा, अत्र वने इस वन में संस्तस्य रहते हुए जरा समागता, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी बुढ़ापा आ गया है। वने अत्र, वने अत्र, यहाँ पर वने में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अत्र का मतलब यहाँ संधि विच्छेद करेंगे, वने विसर्ग प्लस है अत्र संस्तस्य मतलब रहते हुए समागता जरा, मैं बूढ़ा हो गया हूँ। ऐसे वाणी कौन कहता है? वो जो गिद्दड़ है ना दधिपूंछ, वो कहता है मैं बूढ़ा हो गया हूँ। बिलस्य वाणी न कदापि मे श्रुता, मेरे द्वारा बिल के द्वारा इस गुफा के द्वारा बोली गई वाणी मेरे द्वारा कभी भी नहीं सुनी गई है, मैंने कभी भी इसके सुनी है। तो इसी के आधार पर इस पाठ का नाम है बिलस्य वाणी। इसकी अंतिम पंक्ति है, इसके आधार पर ही रखा गया है बिलस्य वाणी न कदापि मे श्रुता। तो आज हमारा ये दूसरा पाठ है, यहीं पर समाप्त हुआ। धन्यवाद।